नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। जैसा कि आप सब जानते हैं कि बिहार में 10 दिनों का LOCKDOWN लगा है। 5 मई से 15 मई तक संपूर्ण LOCKDOWN पूरे बिहार में लग गया है। जब भी LOCKDOWN लगता है तो एक सवाल सबके जहन में आता है कि कहीं से भी आए हुए लोग कहीं को आकर फंस जाते हैं और LOCKDOWN लगता है तो जाहिर सी बात है कि आप जा नहीं सकते अनावश्यक तरीके से और कहीं ना कहीं आप फंस ही जाएंगे। लेकिन घबराने की बात नहीं है, बिहार सरकार ने इसका भी समाधान कर दिया है। आप LOCKDOWN में कहीं भी हैं और कहीं से आपको कहीं जाना है किसी भी जगह पर, तो उसके लिए भी आप इजीली तरीके से जा सकते हैं। उसके लिए जरूरी है E-PASS। जैसे कि आपने देखा होगा कि पिछले साल भी जब LOCKDOWN लगा था तो कई लोग ऐसे थे जो LOCKDOWN के बीच में किसी दूसरे स्टेट से अपने स्टेट को जा रहे थे, माइग्रेंट्स जो थे, लेकिन उस वक्त E-PASS अनिवार्य था और इस बार भी LOCKDOWN में E-PASS को अनिवार्य कर दिया गया है। तो E-PASS होना अति आवश्यक है, उसके बिना आपको आप कहीं भी नहीं जा सकते, अपने घरों को नहीं जा सकते। अगर आप कहीं फंसे हैं, किसी दूसरे स्टेट में कहीं और जाना है तो आप नहीं जा सकते, तो E-PASS अनिवार्य है। अब बात करेंगे E-PASS कैसे आपको इजीली सुविधा जो है आपको मुहैया कराई जाए। तो E-PASS कहीं भी जाने से पहले आपको आधे घंटे पहले एक वेबसाइट है जो इस वक्त आपके जो स्क्रीन है उस पर आपको दिखेगा। ये जो वेबसाइट है, ये वेबसाइट है service online dot Bihar dot government dot in. तो ये जो वेबसाइट है service online dot Bihar dot government dot in, इस पर जाकर, इस वेबसाइट पर जाकर आपको जो फॉर्म होगा उसे फिल करना पड़ेगा और उसमें क्या-क्या चीजें मांगी जाएगी वो भी हम आपको बताते हैं। सबसे पहले अपना नाम और वही नाम जो आपके आइडेंटिटी प्रूफ पे है, यानी कि आधार, पैन, जो भी आपके व्हाटएवर जो भी आपके पास हो वो नाम, अपना आधार कार्ड, आधार कार्ड का नंबर और साथ ही साथ आप किस पर्पस के लिए जा रहे हैं, LOCKDOWN के बीच में आपका जो रीजन है, जिस वजह से आपको कहीं भी जाना है, वो आपको बताना होगा। और उसके साथ ही साथ किसी भी वाहन, चाहे वो चार पहिया वाहन हो, चाहे वो फोर व्हीलर हो, चाहे टू व्हीलर हो, किसी भी गाड़ी से आप जा रहे हैं, कहीं को भी जा रहे हैं, वो भी आपको फॉर्म में सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद आपको नीचे एक कंक्लूजन देना होगा। उसके बाद एक पूरा लेटर जो E-PASS का है वो आपके पास कहीं भी जाने से आधे घंटे पहले आप इसको भर सकते हैं। ये लिमिटेड एक टाइम है, आधे घंटे से पहले भी आप दे सकते हैं, लेकिन कहीं भी जाने से, यानी आपको अगर एक बजे जाना है तो साढ़े बारह बजे तक आपको इस चीज का अवेलेबल और जो फॉर्म है उसको कर देना होगा। तो आपके फोन पे आपके जो कॉन्टैक्ट है, जो नंबर मांगा जाएगा, उस पे आपके E-PASS आ जाएगी। तो E-PASS में जैसे कि मैंने कहा service online dot Bihar dot government dot in, इस पे आप जाकर E-PASS ले सकते हैं। तो घबराने वाली बिल्कुल बात नहीं है, इस वेबसाइट पे जाइए और LOCKDOWN में अगर आपको जाना है तो आप इस पे जाके E-PASS अवेलेबल कर सकते हैं। लेकिन E-PASS मिलने का मतलब ये नहीं समझें कि आपको LOCKDOWN में अनावश्यक तरीके से बाहर निकलना पड़े, क्योंकि लगातार सरकार जो है हाथ जोड़कर विनती कर रही है, क्योंकि जिस तरीके से कोरोना का तीसरा वेव स्टार्ट हो गया पूरे देश में, पूरा बिहार इस कोरोना वायरस से जूझ रहा है, तो इस बीच अनावश्यक तरीके से बाहर ना निकले, क्योंकि सरकार ने समाधान तो किया है लेकिन जान बचाना आपके ही हाथ में है, क्योंकि सरकार आपको लगातार हाथ जोड़कर कह रही है, आपसे विनती कर रही है कि कोरोना गाइडलाइन का पालन करें, कोरोना वायरस के चपेट में आने से बचें। तो इस बीच अगर आपको आवश्यक तरीके से निकलना है, जरूरी है, तभी E-PASS के लिए फॉर्म भरें। और E-PASS के लिए जैसा कि मैंने बताया आपको service online dot Bihar dot government dot in पे आप जाकर इस पूरे E-PASS को आप अवेलेबल कर सकते हैं और कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन अनावश्यक तरीके से नहीं। तो फिलहाल खबरों में इतना ही, बने रहिए dtvbharat के साथ। नमस्कार।